क्या आपको पता है कि दवाई के बीच में ये लाइन क्यों बनी होती है आज मैं इस वीडियो में ये आपको बताने वाला हूँ कि इस लाइन को बनाने का क्या मकसद है आप सभी तो ये जानते होगे कि हर दवा का पावर अलग-अलग होता है किसी दवाई का पावर ज्यादा होता है तो किसी का कम होई दवा जो बहुत ज्यादा पावर की होती है लेकिन आपको उस दवाई को कम पावर में खाना होता है तो डॉक्टर कहते है इस दवाई को तोड़ कर आदी खा लीजिए इसका मतलब यह है कि उस दवाई को तोड़ने पर उसका पावर भी आदा आदा हो जाता है अगर उस दवाई का पावर 600 है तो वो 3300 की दो गोली बन जाती है तो इस लाइन को इसलिए बनाया जाता है कि आप किसी भी दवाई को बराबर दो हिस्सों में आसानी से तोड़ सके अगर यह इंफोमेशन आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए